नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Sanawal EduTech यूट्यूब चैनल। दोस्तों बात करें एमपी बारहवीं बोर्ड परीक्षा 2023 का बारहवीं क्लास का हिंदी का पेपर है। दो मार्च को दोस्तों आपकी एग्जाम होने वाली है। रट लेना आपको इस पेपर को, सेट सी आपको बता रहा हूँ आंसर सहित। आइए बात करते हैं यहाँ पे और देखते हैं इसमें किस प्रकार के क्वेश्चन दिए गए हैं। सेट आपको चार दिए जाएंगे क्योंकि बोर्ड परीक्षा में इस तरीके से आपके एग्जाम में पेपर आने वाला है। चार सेट से बाहर बिल्कुल भी नहीं आने वाला, चारों सेट आपको रटना होगा। आइए बात करते हैं पेपर के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये है बारहवीं क्लास का हिंदी का पेपर। बट यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे सेट ब दे रखा, बट ये क्या है, सेट स है, यानी कि तीसरा है। यहाँ गलती से यहाँ पे ब लिखा हुआ है, दो महीने पहले बता चुका हूँ ये तीसरा है। आइए बात करते हैं इसके बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के बारे में। आत्म परिचय कविता किस गीत संग्रह से ली गई है? ये ली गई है निशा निमंत्रण, यानी कि ब ऑप्शन इसका क्या होगा, राइट होगा। नेक्स्ट है करुण रस का स्थायी भाव है, तो क्या है यहाँ पे शोक, ब ऑप्शन इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। उसके बाद में बात करते हैं भक्ति स्मरणात्मक रेखा चित्र में इनमें से किस संकलन संकलन में संकलित है। तीसरे क्वेश्चन में आएगा स्मृति की रेखा है, यानी कि द ऑप्शन इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। उसके बाद में है सत्या का अर्थ है, सत्या का अर्थ होता है वास्तविक चिन्ह, यानी कि इसका आंसर आएगा यहाँ पे सॉरी स्वास्तिक चिन्ह, यानी कि ए ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है अतीत में दबे पांव रचना में मोहनजोदड़ो दर दड़ों के देखकर यानी मोहनजोदड़ो को देखकर लेखक ओम थानवी को याद आ गई है। तो पांचवें क्वेश्चन में आएगा जैसलमेर, यानी कि बे ऑप्शन इसका क्या होगा दोस्तों, राइट आंसर होगा। उसके बाद में बात करते हैं यहाँ पे जनसंचार रेडियो है, जनसंचार रेडियो क्या है कि सर्वे है, यानी कि बे ऑप्शन इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। उसके बाद में दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन दे रखे हैं यहाँ पे कि बादल राग कविता में अनामिका में खंडों में प्रकाशित है, तो छह खंडों में प्रकाशित है, इसका आंसर आएगा सिक्स। नेक्स्ट आता है नागार्जुन में, नागार्जुन के कवि थे, तो कवि कौन थे यहाँ पे, प्रगतिवाद, ठीक है। नेक्स्ट है दोहा छंद है, दोहा छंद क्या है, अर्ध सम मात्रिक है, अर्ध सममात्रिक है। नेक्स्ट है पहलवान की ढोलक पाठ की विधा कहानी है, कहानी इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है जब मूल वाक्य के साथ एक या अधिक वाक्य और और भी मिले होते हैं तो वह वाक्य कौन सा कहलाता है, तो वो कहलाता है यहाँ पे संयुक्त वाक्य, ठीक है, संयुक्त वाक्य कहलाता है। सोनल मास्टर पढ़ाने आते थे, क्या पढ़ाने आते थे, मराठी। नेक्स्ट आता है स्तंभ लेखन, लेखन का प्रमुख रूप है, तो यह है विचार परक, विचार परक इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। उसके बाद में आता है आपका सही जोड़े बनाना है। सही जोड़े जैसे हम बात करिए हरिवंश राय बच्चन, हरिवंश राय बच्चन आएगा यहाँ पे हालावाद, ये वाला, यानी कि च इसके अंदर मिलने वाला, च इसका राइट होगा।
नेक्स्ट आता है उपमेय की उपमान से श्रेष्ठता, तो ये आएगा यहाँ पे व्यतिरेक अलंकार, लास्ट लास्ट में लगेगा जय। नेक्स्ट है तुषारपात, तुषारपात आएगा ओले बरसाना। नेक्स्ट आता है सीरीज के फूल, सीरीज के फूल आएगा पे हजारी प्रसाद त्रिवेदी। गए ऑप्शन इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। सीरीज के फूल, ये वाला गए होगा यहाँ पे, ये वाला गए सीरीज के फूल हजारी प्रसाद त्रिवेदी। नेक्स्ट आता है समहाउ इम्प्रॉपर, समहाउ इम्प्रॉपर होगा यहाँ पे यशोधर बाबू, ठीक है, यशोधर बाबू आपके सामने होगा यहाँ पे ये वाला। नेक्स्ट आता है रेडियो नाटक की अवधि 30 मिनट से 20 मिनट। उसके बाद में आता है आपके फोर क्वेश्चन। फोर क्वेश्चन में क्या करना है दोस्तों, आपको एक वाक्य, एक वाक्य में क्या देना है, उत्तर देना है। जैसे हम बात करें फर्स्ट क्वेश्चन के बारे में, कवि उमा शंकर जोशी ने अपने खेत में कौन कौन सा बीज बोया था, तो यहाँ यहाँ पे आया था कविता का, कविता का क्या किया था भाई, बोझ बीज बोया था। नेक्स्ट आता है जान श्याम सन घनश्याम को नाच उठे वन मोर, पंक्ति में कौन सा अलंकार, तो यह है भ्रांतिमान अलंकार है। नेक्स्ट है आधुनिक युग को मीरा किसे कहा जाता है, तो जो फणीश्वर नाथ रेणु है उसको कहा जाता है। नेक्स्ट है मेला आंचल के लेखक का नाम क्या है, तो मेला सॉरी आधुनिक युग की मीरा को कहा जाता है महादेवी वर्मा को। और नेक्स्ट है मेला आंचल के लेखक का नाम क्या है, तो ये आएगा आपका फणीश्वरनाथ रेणु आएगा, ठीक है। काठ की हानि बार बार नहीं चढ़ती का अर्थ क्या है, तो ये आएगा छल कपट बार बार नहीं चलता है। नेक्स्ट आया आनंद यादव का मन किस बात से तड़पता था, पाठशाला जाना के लिए। नेक्स्ट है प्रदेश के किन्हीं दो लोकप्रिय समाचार पत्रों के नाम लिखे, तो दैनिक भास्कर, एक है नई दुनिया, ठीक है। उसके बाद में आता है आपका असत्य और सत्य के बारे में बताना यहाँ पे। तो सबसे पहले हम बात करें फर्स्ट क्वेश्चन में, आसमान में उड़ते बगुलों की पंक्ति कवि की आंखें चुराई ली जा रही है, तो ये आएगा यहाँ पे सत्य है, ये क्या है यहाँ पे सत्य है। नेक्स्ट आता है किस काव्य में पूर्वा पूर्वापर संबंध न हो उसे महाकाव्य कहते हैं, तो ये क्या है बिल्कुल असत्य है। दूसरा क्या है यहाँ पे असत्य। उसके बाद में तीसरा, इंद्र सेना सबसे पहले गंगा मैया की जय बोलती है, तो क्या है बिल्कुल सत्य है। नेक्स्ट है गागर में सागर भरना का अर्थ कम शब्दों में अपनी बात रखना, तो ये किया, ये भी क्या है आपका सत्य है, ठीक है। उसके बाद में आता है फाइव, सिंधु घाटी सभ्यता में संतरे और अमरूद फल उगाया जाता है, बिल्कुल असत्य ये। नेक्स्ट है इंटरनेट अंतरक्रियात्मक और सूचनाओं का विशाल भंडार है, बिल्कुल सत्य है। उसके बाद में आता है आपका सिक्स क्वेश्चन, दो छायावादी कवियों के नाम और उनकी एक एक रचना। तो यहाँ पे बात करो दो छायावादी कवि मान सकते हैं आप, एक तो होगा रामचरित मानस होगा, एक होगा पद्मावत, ठीक है। और इसके जो रामचरित मानस है तुलसीदास इसके रचनाकार हैं, और जायसी क्या है इसकी परम जो पद्मावत है उसका जायसी रचनाकार है, ठीक है। उसके बाद में आता है दो महाकाव्य के नाम और कवियों के नाम।
सॉरी ये वाला जो मैंने अभी बताया था, दो महाकाव्य के नाम और उनके कवियों का नाम है। महाकाव्य रामचरितमानस हो गया, पद्मावत हो गया, और रचनाकार राम, रामचरितमानस का रचनाकार तुलसीदास है और जायसी है। और इसका जो ऊपर दे रखा है, दो छायावादी कवि हैं और उनके एक एक रचना नाम बताना है, ये आप खुद देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में आता है निज उर के उधार से, निज उर के उधार से से क्या तात्पर्य है, ठीक है। इसके बारे में क्या देना है, परिभाषा देना है, ठीक है। ये आपका दो नंबर का है। नेक्स्ट आता है आपका छोटे चौकन खेत को कागज का पन्ना कहने का तात्पर्य लिखना है। उसके बाद में एट आता है स्थायी भाव और संचारी भाव में दो दो अंतर बताने। तो मैं बता देता हूँ यहाँ पे इस जो संचारी भाव है, संचारी भाव की संख्या तैंतीस है, ये स्थायी भाव को, स्थायी भाव दो अंक है, ठीक है। स्थायी भाव क्या है, दो अंक है, अंग है स्थायी। अब यहाँ पे बात करें स्थायी भाव, स्थायी भाव की संख्या दस है, ये संचारी भाव के अंग नहीं है, ठीक है। ये संचारी भाव के अंग नहीं है और वो दो स्थायी भाव के दो अंग है। उसके बाद में आता है आपका पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार की परिभाषा सहित क्या करना है, समझाना है। नेक्स्ट है नाइन क्वेश्चन, माधुर्य गुण में कौन कौन से अलंकार पाए जाते हैं, इसके बारे में समझाइए। और उसके बाद में आता है कि नहीं दो वार्णिक छंदों के नाम लिखते हो, किसी एक छंद का क्या करना आपको नाम लिखना है। और उसके बाद हम दोस्तों बात करें टेन क्वेश्चन, टेन क्वेश्चन में आता है कि नहीं दो कहानीकारों के नाम और उनकी एक एक रचना लिखना है। तो टेन क्वेश्चन में बात करें, सबसे पहले आपको बता दूं कहानीकार समझ सकते हैं आप, उपेंद्र नाथ एक तो आपका अस्का हो गया और एक जयशंकर प्रसाद कहानीकार दो गए। उपेंद्र नाथ का रचनाकार होगा आकाश सारो और जयशंकर प्रसाद का होगा आकाश दीप, ठीक है। उसके बाद में आता है आपके आत्मकथा जीवनी के दो अंतर बताना है। और नेक्स्ट ग्यारह सीरीज के फूल के लेखक में शीत शीत पुष्प की संज्ञा किस प्रकार की है, इसके बारे में समझाना है। और इसके अंदर अथवा में पूछा है लेखक शैलेंद्र कुमार के अनुसार बाजारोपण से आप क्या समझते हैं, इसके बारे में समझाइए। उसके बाद में आता है आपका बारह क्वेश्चन। बारह क्वेश्चन में क्या पूछा है यहाँ पे, दूर के ढोल सुहाने होते हैं पंक्ति का भाव विस्तार पलवन कर लिखना है, ठीक है। उसके बाद में आता है विपरीतार्थक शब्द युग्म को उदाहरण सहित क्या करना है आपको समझाना है। और उसके बाद हम बात करते हैं तेरह क्वेश्चन, अर्थ की दृष्टि से वाक्य के प्रकार कितने होते हैं, तो ये सभी को पता है अर्थ की दृष्टि से वाक्य के प्रकार कितने भेद होते हैं, यहाँ पे आठ भेद होते हैं। तो नाम आपको बता देता हूँ कितने कितने होते हैं। एक तो विधानवाचक वाक्य होगा, प्रश्नवाचक, आज्ञावाचक, संदेहवाचक हो गया, निषेधात्मक वाक्य होगा और विस्माद बोधवाचक हो गया, इच्छावाचक हो गया, संकेतवाचक हो गया, ठीक है। उसके बाद में बात करते हैं हम अथवा संपर्क भाषा किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा देना है। और अब चौदह क्वेश्चन आता है जूझ कहानी के शीर्षक की सार्थकता लिखना है। मोहनजोदड़ो के घरों की दो विशेषताएं, तो घरों की दो विशेषता आपको बता देता हूँ। जो मोहनजोदड़ो के घरों में सड़कों के दोनों ओर मकान होते थे परंतु कई खिड़की नहीं होती थी, और वहाँ के घर छोटे बड़े दोनों प्रकार के होते थे और एक कतार में बने थे, ठीक है। मुखिया का घर दो आंगन वाला होता था। उसके बाद में बात करते हैं पंद्रह क्वेश्चन, जनसंचार माध्यम टेलीविजन के दो गुण बताना है। तो यहाँ पे दो गुण बताने जनसंचार टेलीविजन के। और नेक्स्ट है फ्लैश और ब्रेकिंग न्यूज क्या है, इसके बारे में समझाइए। अब सोलह क्वेश्चन की हम बात करें तो यहाँ पूछा आलोक धन्वा शमशेर बहादुर सिंह का स्वास्थ्य परिचय निम्न बिंदुओं के आधार पर लिखना है, ठीक है। ये बड़ा क्वेश्चन है थोड़ा सा। उसके बाद में आता है यहाँ पे इसके दो रचना भावपक्ष कलापक्ष लिखना है। सत्रह क्वेश्चन है जैनेन्द्र कुमार धर्म धर्मवीर भारती का साहित्यिक परिचय निम्न बिंदुओं के निम्न बिंदुओं के आधार पर लिखना है, दो रचना भाषाली। और अट्ठारह क्वेश्चन है बोर्ड परीक्षा की तैयारी कैसे की जाए, इस विषय में आपको क्या लिखना है कि संवाद लिखना है। और मुहावरा दे रखा है यहाँ पे अट्ठारह क्वेश्चन में, अट्ठारह क्वेश्चन में कुछ मुहावरे हैं, इसके बारे में आपको बता रहा हूँ यहाँ पे कि क्या क्या यहाँ पे करने हैं। जैसे यहाँ पे बात करें सबसे पहले कान का कच्चा, तो इसका अर्थ होगा बिना सोचे समझे दूसरों की बातें में आना, यानी प्रयोग कर सकते हैं। अर्जुन अभिषेक को कुछ गलत करने को कहता है तो अभिषेक कह देता है कि वह कान का क्या है, कच्चा है। नेक्स्ट है आटे दाल का भाव मालूम होना, यानी कि आपको कितने यहाँ पे करने को तीन करने हैं। काला अक्षर भैंस बराबर का लिख सकते हैं आप, अनपढ़ होना और यानी कि अशिक्षित होना भी लिख सकते हैं, अनपढ़ होना भी लिख सकते हैं। प्रयोग में है मोहन की पत्नी जो काला अक्षर भैंस के बराबर है। उसके बाद में आता है आपका कमर कसना और मैदान मार लेना, तो मैदान मारने का होगा विजय प्राप्त करना, और प्रयोग कर सकते हैं क्रिकेट मैच में भारत ने मैदान मार लिया, ठीक है। उसके बाद में आता है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है उन्नीसवा क्वेश्चन। उन्नीसवें क्वेश्चन में क्या है, अपने गद्यांश है काव्यांश है, पढ़कर नीचे जो भी क्वेश्चन दे रखे हैं उनके आंसर देना है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं यहाँ पे इसका आपको पहले तो आपको क्या करना है यहाँ पर अपने गद्यांश वाक्यांश को पढ़कर जो छोटे छोटे क्वेश्चन है उसका आंसर देना। तो फर्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें उपयुक्त गद्यांश का सार्थक और सटीक क्या लिखना, आपको शीर्षक लिखना है। और उसके बाद में आता है आपका किसका घनिष्ठ संबंध है, सफलता का रहस्य किसमें निहित है। नेक्स्ट आता है उपयुक्त गद्यांश, और यहाँ पे एक और अथवा हम दे रखा है, इसमें भी आपको सटीक सार्थक और शीर्षक लिखना है। और प्रस्तुत काव्यांश में कौन सा रस है लिखना है, आराम शब्द की क्या महत्व बताई गई इसके बारे में लिखिए। बीस क्वेश्चन है यहाँ पे है निम्नलिखित के संदर्भ प्रसंग काव्य संदर्भ सहित क्या करना है लिखना है, ठीक है। तो देख सकते हैं आप इसको। और इक्कीस क्वेश्चन में भी यही है, गद्यांश की व्याख्या संदर्भ प्रसंग सहित लिखना है। बाईस क्वेश्चन है, इसमें आपको आवेदन पत्र लिखना है। आपके नगर में चोरी की बढ़ती घटनाओं को देखते हुए नगर के पुलिस अधीक्षक को पत्र लिख रहे गश्त बढ़ाने के हेतु आवेदन पत्र, और अपनी छोटी बहन को एक पत्र लिखना है जिसमें परीक्षा की तैयारी कैसे जाने के विषय में पूछे। और लास्ट क्वेश्चन है यहाँ पे निबंध लिखना है, जैसे समय का सदुपयोग होगा, पर्यावरण प्रदूषण समस्या समाधान, यातायात के नियम, जीवन में खेलों का महत्व, संचार क्रांति का माध्यम। तो गाइस आपके तीन सेट हो चुके हैं बारहवीं क्लास के, एक सेट और बाकी है जो जल्द आ रहा है, जिन्होंने अभी तक नहीं देखा वो भी देख लेना, दो सेट पिछले। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, इससे बाहर कहीं भी क्वेश्चन नहीं आने वाला है। Thank you.